Tomatosoup हर किसी को पसंद आता है, मुझे भी tomatosoup बहुत पसंद है। आज हम पैकेट वाला सूप नहीं बल्कि घर पर बनने वाला हेल्दी tomatosoup तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक किलो लाल टमाटर, एक बीटरूट, एक प्याज, दो छोटी गाजर, थोड़ा सा अदरक और हरा धनिया की स्टेम्स। प्रेशर कुकर में डाल के मैं आधा लीटर पानी और एक चम्मच नमक डाल के इसको कर दूंगी बंद और इसे हम दिलाएंगे पाँच विसल। पाँच विसल होने के बाद जब इसकी स्टीम निकल जाएगी तो ये इस तरह से तैयार मिलेगा और इसे अब थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे करेंगे हम मिक्सी जार में शिफ्ट। मिक्सी जार में हम तभी डालेंगे जब ये ठंडा हो, वरना गड़बड़ हो जाएगी। और मिक्सी जार में पीसने के बाद ये इस तरीके से टोमेटो प्यूरी की तरह बन जाएगा और इसे छन्नी के साथ अच्छी तरह से छान लेंगे। जब ये अच्छी तरह से छन जाए तो एक लेंगे पैन और उसको गैस पे रख के उसमें हम डालेंगे एक थोड़ा सा बटर। बटर से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें हम दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक मोटी इलायची और दो लौंग डालेंगे और गर्म होने पे गैस को कर देंगे ऑफ़ और फिर इस प्यूरी को इसमें डालेंगे। मैंने गैस इसलिए ऑफ़ की थी ताकि इसकी छींटें नहीं उड़ें। और फिर गैस ऑन करके बाकी का भी सारा प्यूरी डाल के और जो कुकर में पानी था ना वो भी इसमें डाल दिया मैंने और सारा इसमें डाल के इसको अच्छी तरह से पकने के लिए छोड़ देंगे। और दूसरी साइड क्या करेंगे, हम एक कढ़ाई में ऑयल लेके उसके अंदर ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। इसके लिए आप वाइट या ब्राउन कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। हाई फ्लेम पे नहीं, मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। और हमारा सूप भी दूसरी साइड से तैयार हो गया। इसमें मैं अब एक चम्मच नमक और आधा चम्मच के करीब शुगर डालूंगी। शुगर नहीं लेना चाहते तो उसको स्किप कर दीजिए। इस तरह से हमारा ये tomatosoup बिल्कुल रेडी हो गया है। ये कलर देखिए, ये है ना बीटरूट का कमाल, कितना बढ़िया कलर आया। कोई फूड कलर डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। इसमें मैंने इसको गाढ़ा करने के लिए कोई आलू नहीं डाला, कोई कॉर्नफ्लोर नहीं डाला और बहुत ही बढ़िया सूप बनकर तैयार हो गया है और हेल्दी tomatosoup. अरे अरे, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे से तो रुका नहीं जा रहा, मुझे तो मज़ा आ रहा है पी के। आप भी आनंद लीजिए ना।